नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat, आपके साथ मैं हूं शर्मिला चौहान। एक तरफ बिहार में जहां बढ़ते संक्रमण को लेकर जिला प्रशासन और सरकार सख्त हो चुकी है, कई तरह की पाबंदियों को लागू किया है, वैसे ही कई जिलों के डीएम ने यह निर्देश दिया है कि हफ्ते में दो दिन यानी आंशिक या तीन दिन का लॉकडाउन जिले में लगाया जाएगा ताकि संक्रमण के खतरे को बढ़ने से रोका जा सके। और ऐसे में बक्सर की तस्वीर हम आपको दिखाते हैं, जहां आज से यानी शनिवार और रविवार को दो दिवसीय लॉकडाउन लगाया गया है जिले में, लेकिन लॉकडाउन जैसा कुछ दिख नहीं रहा है। जैसे लॉकडाउन के जो हालात हैं, लॉकडाउन के जो नियम हैं, उनका पालन नहीं किया जा रहा है। हम आपको बता दें कि जिले में दो दिवसीय लॉकडाउन तो लगाया गया है, लेकिन कई दुकानें खुली भी हुई हैं। कई दुकानें ऐसी हैं जो बिना अनुमति के खुली हैं और जिले में गाड़ियों का भी आवागमन लगातार जारी है। तो ऐसे में लग नहीं रहा कि जिले में लॉकडाउन लगाया गया है। कई पुलिस अधिकारी भी वहां मौजूद हैं, लोगों को देख रहे हैं, दुकानें खुली हुई हैं, गाड़ियों का आवागमन भी हो रहा है, लेकिन ऐसे में पुलिस अधिकारी भी कोई सख्त कदम नहीं उठा रहे हैं। तो ऐसे में लॉकडाउन लगाने के बावजूद संक्रमण बढ़ने का खतरा घट नहीं सकता है, संक्रमण पर लगाम नहीं लगाया जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से लॉकडाउन यहाँ लगाया जा रहा है, ऐसे में लॉकडाउन का कोई फायदा नहीं है। लॉकडाउन सिर्फ नाम मात्र का है इस जिले में। बक्सर की यह तस्वीरें आप देखिएगा तो खुद ही सोचिएगा कि क्या इस जिले में लॉकडाउन जैसी स्थिति नजर आ रही है। तो एक तरफ बाजारों में भीड़ देख रहे हैं आप, तो दूसरी ओर लोग ना तो मास्क पहन रहे हैं और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों का पालन किया जा रहा है। तो ऐसे में आप ही सोचिए कि जिले में आज से लॉकडाउन है, यानी दो दिवसीय लॉकडाउन है, तो क्या आपको लॉकडाउन जैसा कुछ दिख रहा है? और क्या ऐसी स्थिति में कोरोना के संक्रमण को रोका जा सकता है? ना मास्क का ही पालन किया जा रहा है, ना सोशल डिस्टेंसिंग के ही, के ही नियमों का पालन किया जा रहा है। और सिर्फ लॉकडाउन में ही नहीं, मास्क के नियमों का तो लगातार आपको पालन करना है ताकि संक्रमण ना बढ़ सके, क्योंकि कोरोना वायरस एक ऐसी महामारी है जो वायरल है। और ऐसे में यदि आप मास्क नहीं पहनेंगे, यदि आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करेंगे, तो खतरा सिर्फ और सिर्फ आपको है। ऐसे में dtv bharat भी आपसे लगातार ये अपील कर रहा है कि अनावश्यक तौर से बाहर निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है। जान है तो जहान है, बाकी स्थिति तो आप देख ही रहे हैं। कोरोना के नियमों का बखूबी पालन करें, कोरोना को दूर भगाएं। नमस्कार।